हिंद। आइए हम लोग आज जानते हैं विस्तार से कि आखिर अगला सीटेट होगी तो कब। देखिए, बहुत सारे फेक न्यूज़ चलती रहती है और इधर उधर का कटिंग उटिंग लेकर लोग छापते रहते हैं। और देखिए, जब तक अच्छे न्यूज़पेपर में नहीं घोषित होती है और उससे भी पहले, सबसे पहले आप सीटेट के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप C TET dot N I C dot in पर आप लॉगिन करें। और जब उस पर आप लॉगिन करें, यानी उस पर जब सर्च करेंगे, तभी आपको सही और सटीक नजर आए, क्योंकि वो सीबीएसई की जो वेबसाइट है। तो आप इधर उधर के न्यूज़ में ना पड़े और डायरेक्ट सी टी ई टी यानी C TET dot N I C dot I N पर क्लिक करिए और वहाँ से जानिए कि क्या है, वहाँ सारा अपडेट सही रहता है। आप भी बताइए, जो ये न्यूज़ आती रहती है कि क्या जुलाई अगस्त में हो सकता है सीटेट, ये आपको खुद सोचना चाहिए कि जिस रफ्तार से कोरोना महामारी फैली, और अभी तो ठीक है अनलॉक की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन अभी पूरी खत्म नहीं हुई है। और वैसे भी सीटेट जो होती है अचानक एग्जाम डेट नहीं निकालती, सबसे पहले फॉर्म अप्लाई होता है, उसके बाद दो महीने तीन महीने पढ़ने के लिए वो समय देती है और उसके बाद ही एग्जाम डेट आपका जो होते आती है। तो आप ही बताएँ, अभी जून चल रहा है, आज अठारह जून है, तो क्या अभी फॉर्म अप दिया नहीं गया, अप्लाई नहीं हुआ है, हम लोग Notification भी नहीं आया है उसका सीटेट का, और फॉर्म भी फिलअप नहीं हुआ, तो क्या आपको लग रहा है कि ये जुलाई अगस्त में एग्जाम हो जाएगी? जुलाई अगस्त तो छोड़ो, सितंबर अक्टूबर तक लगता है आपको क्या? तो अगर आप ऐसे न्यूज़ पर जाते हैं तो बिल्कुल बेवकूफ़ी, बिल्कुल सटीकता के साथ रहिए। और मैं बता दूँ कि देखिए, Notification तो जुलाई अगस्त में आएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि जुलाई अगस्त में अगर उसको एग्ज़ाम लेना है इस साल तो हर हाल में लेना है, चाहे वह दिसंबर में ले या जनवरी में ले। अगर एग्ज़ाम दिसंबर में होती है या जनवरी में होती है तो जुलाई अगस्त बहुत लेट होती है तो सितंबर, तभी अक्टूबर नवंबर दिसंबर हम लोग का समय तीन महीना मिल जाता है। तो अगर दिसंबर में या जनवरी में होने वाली एग्ज़ाम है, और होगा ही, क्योंकि जिस रफ्तार से कोरोना की बीमारियां जो है, यानी कोरोना जो है से स्थिर पड़ा हुआ है अभी, तो ऑफकोर्स है कि अब Notification आ जाएगी और शायद वो जुलाई में आ जाए। तो जुलाई अगस्त में अगर फॉर्म फिलअप हो जाते हैं तो ऑफकोर्स है कि दिसंबर या जनवरी में आपकी एग्ज़ाम शेड्यूल से होगी। तो आप इस सब न्यूज़ के चक्कर में ना पड़िए कि सीबीएसई क्या जुलाई अगस्त में आयोजन करने जा रही है, ये सब फेक है, ये सब कोई कहीं इसका जगह नहीं है। आराम से ठंडे दिमाग से इसको सोचा जाए और समझा जाए। तो आपकी अगला ये जो सीटेट है, चूँकि हर वर्ष दो एग्ज़ाम होती है, एक जुलाई में और एक दिसंबर में होती है, लेकिन अब देखिए जान है तो जहान है, जान ही नहीं रहेगा तो आप क्या करिए। तो सबसे पहले सरकार की नीति होती है कि जीवन की रक्षा की जाए, और सीबीएसई भी कंसस है इसके मामले में, और वो कह रही है कि ठीक है एग्जाम तो होगी, लेकिन दो बार जो होना था वो नहीं होगी।
तो एग्ज़ाम इस बार एक ही होगी, या तो दिसंबर में हो जाए या जनवरी में हो जाए, और अगर अगले साल से सही रहती है तो फिर जुलाई अगस्त में जो होती है वो और दिसंबर में होती है, सो यानी साल में दो सीटेट आयोजन। देखिए, हर वर्ष सी टी ई टी जो होता है यानी सी बी एस ई के तहत ये टेट एग्ज़ाम्स यानी teacher central teacher eligibility test है। यह कोई नौकरी नहीं है, ये एक आपके पात्रता है, यानी आप जो है से किसी भी एग्ज़ाम के लायक है, यानी शिक्षक बनने के लायक है कि नहीं, वह जांचती है। भीड़ को कम किया जाता है इसके माध्यम से। तो साल में दो बार होती है, इस बार कोरोना के कारण आई यह एक ही एग्ज़ाम हो पाएगा, दिसंबर या जनवरी में होगा। आप निश्चिंत रहिए और तैयारी में आप लगातार रहिए। और देखिए, इसमें दो पेपर होते हैं, एक होता है प्राथमिक का जो कि क्लास वन से क्लास फाइव तक होता है, जो कि इंटर जो पास है और डी एल एड किए हुए हैं उसी को एग्ज़ाम देना होता है, और जिसने बी एड कर रखा है वो दोनों एग्ज़ाम देते हैं, सॉरी, और बी एड वाले भी दोनों देते हैं और डी एल एड वाले भी दोनों देते हैं। लेकिन अंतर है कि डी एल एड में अगर आपने ट्वेल्व पास किया है तो आप वन से फाइव के लिए एलिजिबल होते हैं, और अगर ग्रेजुएशन कर रखा है तो वन से एट तक होते हैं, और बी एड वाले भी एलिजिबल है इसके लिए, ठीक है, चूँकि ग्रेजुएशन होता है उसका। तो ये तमाम चीज़ें हैं। तो अब एग्ज़ाम कब होगा ये आप दिमाग में बैठाइए कि एग्ज़ाम जब भी होगी तो दिसंबर या जनवरी में होगी। जय हिंद। जब भी मेरे को कुछ भी सच समाचार मिलती है सही से आपको मैं आपके सामने उपलब्ध कराऊँ। जय हिंद।